Hi everyone, this is Veronica. आज हम बात करने जा रहे हैं एक scooter की कि भारत में पहला high speed commercial delivery e scooter जो है वो लॉन्च किया गया है। किस कंपनी में लॉन्च किया गया है, आ, किस कंपनी ने इसको लॉन्च किया है और पर्पस क्या है, ये सब हम डिटेल में बात करेंगे। देखिए, electric व्हीकल्स ऑलरेडी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में हैं क्योंकि गवर्नमेंट चाहती है कि हम ऑल्टरनेट रिसोर्सेज ढूंढें जिससे पोल्यूशन भी कम हो और फॉसिल फ्यूल्स पे जितना बर्डन है वो भी कम हो जाए। तो इसके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। uh, मेरे साथ आप कोई भी डाउट है वो डिस्कस कर सकते हैं because I feel together we can make a huge difference, चाहे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे। पीडीएफ जो है वो आपको सिर्फ और सिर्फ मेरे टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगा। तो चलिए इसका डिस्कशन शुरू करते हैं। पहले तो जैसे मैंने बोला ये कमर्शियल scooter है। कमर्शियल scooter का क्या मतलब है? आपने देखा होगा कि डिलीवरी जो आपके घर में स्विगी से आती है, किसी भी फूड रेस्टोरेंट से आती है, अमेजोन के पार्सल्स आते हैं, तो डिलीवरी के लिए वो लोग क्या यूज़ करते हैं? दे यूज़ नॉर्मल जो बाइक्स होती हैं या स्कूटर्स होते हैं जो कि पेट्रोल पे रन करते हैं, उनको वो यूज़ करते हैं। अब उससे नुकसान क्या है? नुकसान है आप पेट्रोल यूज़ कर रहे हैं, ऑलरेडी आपके फॉसिल फ्यूल्स ख़त्म होने वाले हैं, आप और ज़्यादा यूज़ किए जा रहे हैं और कलेक्टिवली देखेंगे तो कितने लोग उसको यूज़ कर रहे हैं। दूसरा रीज़न ग्लोबल वार्मिंग, कि उससे जो पोल्यूशन हो रहा है कितना कार्बन एटमॉस्फेयर में जा रहा है, तो हम ऑल्टरनेटिव्स ढूंढ रहे हैं। इसी ऑल्टरनेटिव को देखते हुए इस कंपनी ने ये scooter जो है वो बिल्ड किया है। जिस कंपनी ने इसको बिल्ड किया है वो है kabira mobility. इसलिए इसको कमर्शियल कहा गया है कि इसको इस तरह के डिलीवरी पर्पज़ के लिए, जिस तरह से आप पिक्चर में देख सकते हैं, इसको यूज़ किया जाएगा। अब kabira mobility क्या है? ये जो कंपनी है ये एक Goa based electric vehicle startup है। electric व्हीकल्स के लिए एक स्टार्टअप है और इन्होंने पहला इंडिया का high speed commercial delivery delivery electric scooter जो है वो लॉन्च किया है। इससे पहले इन्होंने दो बाइक्स भी लॉन्च की थी, अगर आपको मालूम है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। एनीवे, आज हम scooter की बात करेंगे तो hermes 75 scooter का नाम है, नया लॉन्च हुआ है, मेड इन इंडिया है और कंपनी का मानना है कि 92% जो इसमें पार्ट्स यूज़ किए गए हैं वो इंडियन है, इंडियन मार्केट से लिए गए हैं और बाकी 8% जो हैं वो बाहर से लिए गए हैं किसी और देश से। तो इको फ्रेंडली मोबिलिटी सोल्यूशन ये है कि लास्ट माइल डिलीवरी पार्टनर ये बनना चाहता है अलग अलग कंपनीज़ का, तो इसलिए इन्होंने लॉन्च किया है। अब देखिए इसकी खासियत क्या है कि hermes 75 जो है ये फिक्स्ड और स्वैपेबल बैटरी ऑप्शंस इसमें दोनों आते हैं। दो ऑप्शन है, या तो आप फिक्स्ड बैटरी यूज़ कीजिए या फिर आप स्वैपेबल बैटरी को यूज़ कीजिए। अब फिक्स्ड बैटरी जो है वो आपको क्या रेंज देती है? 100 किलोमीटर से लेकर 120 किलोमीटर्स का रेंज आपको यहाँ पे मिलता है। और स्वैपेबल बैटरी अगर आप यूज़ करते हैं तो यहाँ पे एक राइडर एक बार में 80 किलोमीटर्स जो है स्टैंडर्ड कंडीशंस में कवर कर सकता है।
और आप देखिए इसको पावर किस बैटरी से मिल रही है, 60 volt 40 A H lithium ion battery. तो आप ये याद रख सकते हैं, अगर पावर नहीं भी याद रहता कि इसमें लिथियम आयन बैटरी का यूज़ किया गया है, जिसमें फास्ट चार्जिंग है 4 आवर्स की, 4 घंटे में ये चार्ज हो जाती है। और फिर ये कितना रेंज देती है, 120 किलोमीटर ऑन एन एवरेज। हमने देखा कि सिंगल चार्ज में इतना रेंज आपको मिलता है। तो ये इसके फीचर्स थे। अब जिस तरह से इसको डिज़ाइन किया गया है उसका पर्पज़ क्या है, स्पेशली इंडियन रोड्स के लिए डिज़ाइन किया गया है, और क्योंकि इंडियन रोड्स की कंडीशंस हम सबको पता ही हैं, तो रग्ड यूजेज के लिए इसको डिज़ाइन किया गया है। और लास्ट माइल डिलीवरी में प्रॉब्लम भी क्या आती है, कभी तेज़ चला के जाते हैं डिलीवरी पार्टनर्स जो रहते हैं, तो हर चीज़ को ध्यान रखते हुए इसको डिज़ाइन किया गया है। और कन्वेंशनल फ्यूल electric, हम कन्वेंशनल फ्यूल इसमें यूज़ नहीं कर रहे हैं, और काफ़ी लोग अपनी पर्सनल व्हीकल्स यूज़ करते हैं तो वो भी यूज़ नहीं करेंगे, ये scooter ख़रीद सकते हैं डिलीवरी पर्पज़ के लिए। और दूसरी बात, इसके टायर्स आप यहाँ पे देखिए, इंडियन ड्राइविंग कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए जो इसका टायर है, अ, 12 इंच टायर यहाँ पे यूज़ किया गया है, जो इसको हाई ग्राउंड क्लियरेंस देता है। यानी ये scooter ज़मीन से काफ़ी ऊंचा है। ग्राउंड क्लियरेंस का मतलब है ज़मीन से उसके बीच में कितना डिस्टेंस है, ताकि कोई भी रोड कंडीशन हो, कोई भी हर्डल हो, ये उसको क्रॉस कर सके। और फुली लोडेड इसके फीचर्स हैं, पीछे सामान भी डाल सकते हैं। अब इसमें dual sync synchronised braking system रखा गया है, स्वैपेबल बैटरी मैं आपको बता चुकी हूँ, डिजिटल डैशबोर्ड भी है इसका कि डिजिटली अपीयर होगा कितने किलोमीटर कितने स्पीड से आप जा रहे हैं। इंटरनेट से आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं, इसकी खुद की मोबाइल एप्लीकेशन भी होगी, आईओटी भी है। और फर्स्ट कमर्शियल डिलीवरी ये इस तरह का, अ, scooter है, high speed scooter, जिसको फेम 2 सब्सिडी के अंदर लॉन्च किया गया है। ओके, अब थोड़ा सा इस कंपनी के बारे में जानते हैं। kabira mobility जो है स्टार्टअप है, ये 2017 में ही शुरू किया गया। कुछ एक टीम ऑफ इंजीनियर्स थी, उन्होंने शुरू किया और इसको लीड कर रहे थे नेवी वेटरन है एक Indian navy veteran mister Jaibir S Siwach. उन्होंने ग्रीन एनर्जी मोबिलिटी सॉल्यूशंस देश को प्रोवाइड करने के लिए ये स्टार्टअप जो है वो शुरू किया था। तो बेसिकली इसको इसीलिए electric व्हीकल स्टार्टअप ही कहा गया है। और इसने अपना डेब्यू, अ, किया था ऑटो एक्सपो से। 2020 का जो ऑटो एक्सपो था वहाँ पे इन्होंने 6 electric scooters जो हैं वो लॉन्च किए थे kabira mobility ने। अब जैसे मैंने कहा फेम 2 सब्सिडी के अंदर लॉन्च हुआ है। अब फेम इंडिया स्कीम क्या है इसके बारे में जानते हैं। अभी तक मैंने आपको scooter के बारे में बताया, इसके क्या फीचर्स हैं उसके बारे में बताया। तो, अ, फ़ायदा तो आपको इसका अल्टीमेटली समझ आ ही गया होगा कि हम इन्वायरमेंट फ्रेंडली तरीके ढूंढ रहे हैं, ऑल्टरनेट रिसोर्सेज ढूंढ रहे हैं, फॉसिल, अ, फ्यूल की जगह हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं।
अब FAME scheme examination point of view से क्या इंपॉर्टेंट है देखिए, FAME faster adoption and manufacture of hybrid and electric vehicles. ये मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज और पब्लिक एंटरप्राइजेस जो इंडिया में है 2015 में उन्होंने इसको लॉन्च किया। लॉन्च करने का मकसद क्या था कि प्रोडक्शन प्रमोशन, जो भी इको फ्रेंडली व्हीकल्स हैं उनको हमने प्रोड्यूस भी करना है, उनको प्रमोट भी करना है, जैसे कि आपकी electric व्हीकल्स हो गई, हाइब्रिड व्हीकल्स हो गई। दो फेसेस में इस स्कीम को लॉन्च किया गया, phase one, phase two. Phase one जो है वो 2015 में शुरू हुआ और मार्च थर्टी फर्स्ट 2019 में कंप्लीट हुआ। यहाँ से हमने काफ़ी गलतियाँ जो हैं वो सीखी, जैसे कि लॉन्च तो कर दिया electric व्हीकल्स के लिए स्कीम, लेकिन चार्जिंग स्टेशंस कम थे, तो उस चीज़ का ध्यान नेक्स्ट जो फेम टू है उसमें रखा गया। लेकिन हम फेज़ टू की बात करते हैं, वो अप्रैल फर्स्ट 2019 में शुरू हुआ और मार्च थर्टी फर्स्ट 2022 में कंप्लीट होगा, जैसे उस टाइम रखा गया। ऑब्जेक्टिव्स इसके यही थे कि जो लोग इस पे काम करना चाहते हैं, इस तरह के स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं, उनको मॉनेटरी इंसेंटिव्स गवर्नमेंट के द्वारा मिलेंगे, मार्केट क्रिएशन में हेल्प की जाएगी ताकि electric टेक्नोलॉजीज़ को लोग अडॉप्ट करें। अब इंसेंटिवाइज यहाँ पे हर सेगमेंट को किया गया, टू व्हीलर्स प्रोड्यूस करने हैं, थ्री व्हीलर्स करने हैं, passenger, four vehicle, light commercial vehicle, buses. तो ये इसके ऑब्जेक्टिव्स थे कि हम उनको इलेक्ट्रिसिटी पे electric व्हीकल्स में कन्वर्ट करेंगे, शिफ्ट करेंगे। अब इस स्कीम के सेलिएंट फीचर्स की अगर बात में हम बात करें तो देखिए, स्कीम सब्सिडीज़ देती है। किसको सब्सिडी देती है? मैन्युफैक्चरर को, जो electric व्हीकल को मैन्युफैक्चर करेगा, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइडर्स को जो electric व्हीकल्स को इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करेंगे। दोनों जगह सब्सिडी गवर्नमेंट के द्वारा मिलती है। अब ये किसका पार्ट है? एक आपका बड़ा प्लान है national electric mobility plan, okay, N E M P इसको बोला जाता है। मिशन भी इसके साथ यहाँ पे लगाते हैं, national electric mobility mission plan, तो N E M M P बन जाता है ये, राइट। तो ये उसका पार्ट है। अब यहाँ पे electric व्हीकल्स को सब्सिडी देके हम प्रमोट करें, किसी भी चीज़ को प्रमोट करते हैं, क्योंकि लोग खुद ब खुद आगे क्यों आएंगे, अगर वो गवर्नमेंट की तरफ से कोई हेल्प मिलेगी तो वो उसमें काम करने के लिए तैयार होंगे। तो यहाँ पे हर तरह की गाड़ी, टू व्हीलर्स, थ्री व्हीलर्स, जैसे मैंने कहा आपको। तो फोकस एरिया इसमें क्या था? टेक्नोलॉजी डेवलप करनी है, लोगों को इसके सपने दिखाने, बताना, यूजेस बताने, ताकि डिमांड क्रिएट हो। पायलट प्रोजेक्ट्स शुरू किए जाएंगे और जैसे मैंने आपको बताया charging infrastructure is one thing कि लोग आफ्टर ऑल इसको चार्ज कहाँ करेंगे, तो वो भी बिल्ड करना है, तो इसके लिए भी सब्सिडी ये लोग इस तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए दे रहे हैं। इम्प्लीमेंटिंग इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी कौन है इसकी? Department of heavy industry, ministry of heavy industries and public enterprises के अंदर आता है, तो ये याद रखिएगा। अब फेम सेकेंड जो है, सेकेंड पार्ट भी इसका आ चुका है।
This phase of FAME is expanded version of first phase. जो फर्स्ट फेज है ये उसका एक्सपैंडेड वर्जन है, इसके की फीचर्स भी सेम है। अल्टीमेटली हम वही चाहते हैं, प्रोडक्शन, प्रमोशन, लेकिन यहाँ पे पब्लिक ट्रांसपोर्ट को हम ज़्यादा पुश करना चाहते हैं और इनकरेज करना चाहते हैं कि मार्केट क्रिएट हो electric व्हीकल की और डिमांड आए, उस पर ज़्यादा वर्क करना चाहते हैं ताकि ईवी इंडस्ट्री ग्रो करे। और चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, क्योंकि फर्स्ट फेज में हमने ये चीज़ सीखी कि हमको चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो ग्रो करना है और इंडिजिनाइजेशन मतलब यहीं के प्रोडक्ट्स यूज़ करने हैं, टेक्नोलॉजीज़ यूज़ करनी है, जिसको आत्मनिर्भर भारत जो हमारा चल रहा है उसको प्रमोट करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आउटले इसमें टेन थाउजेंड करोड़ का रखा गया थ्री इयर्स तक, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक इस स्कीम के अंदर कि इसको चार्जिंग स्टेशंस के साथ डेवलप करना है। तो अल्टीमेटली इंसेंटिव्स फेम वन की तरह ही आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चरर्स को, जो इसके कंपोनेंट्स बना रहे हैं उनको, सबको लिथियम आयन बैटरीज जो बैटरीज इसमें जो यूज़ होंगी उनको भी इंसेंटिव्स मिलेंगे, electric मोटर्स के लिए इंसेंटिव्स दिए जाएंगे। तो गवर्नमेंट इसके हर पार्ट पे इंसेंटिव देने के लिए अब तैयार है, फिस्कल बेनिफिट देने के लिए तैयार है। तो एलिजिबिलिटी क्या है इस इंसेंटिव के लिए अगर गवर्नमेंट की तरफ से लेना चाहते तो जो बसेस जिनका प्राइस अप टू टू करोड़ है उनको मिलेगा, प्लग इन हाइब्रिड्स जो हैं फिफ्टीन लाख तक उनको मिलेगा, थ्री व्हीलर्स अगर पाँच लाख के अंदर अंदर हैं तो उनको मिलेगा, टू व्हीलर्स जो अंडर वन पॉइंट फाइव लाख को आएंगे तो उनको एलिजिबल हैं वो इस तरह के इंसेंटिव्स के लिए। अब जैसे मैंने आपको बताया था national mobility electric mission plan जो है ये क्या है, तो इसमें हम नेशनल फ्यूल सिक्योरिटी चाहते हैं। फ्यूल सिक्योरिटी की क्या बात है कि ऐसा ना हो कि आने वाले टाइम टाइम पे वैसे भी तो हम फ्यूल इंपोर्ट ही करते हैं, तो हम थोड़ा सेल्फ सस्टेन होना चाहते हैं, उस चीज़ को यहाँ पे प्रमोट की जा बात की जा रही है। तो वो कैसे होगा, electric व्हीकल्स को प्रमोट करके। तो प्लान क्या है, उसको प्लान को इसी तरह से डिज़ाइन किया गया है नेशनल फ्यूल सिक्योरिटी को ध्यान में रखते हुए, ताकि हम अफोर्डेबल और इन्वायरमेंटल फ्रेंडली ट्रांसपोर्टेशन जो है वो ला सकें। उसके बाद यहाँ पे इसी के बारे में बताया कि हैवी इंडस्ट्री फॉर्मुलेट कर रही है इसी तरह के पॉलिसीज़ कि किस तरह इसको प्रमोट करें मैन्युफैक्चरिंग को और इसकी ग्रोथ को स्टेबल करें। तो एम्बिशियस टारगेट अगर आप देखेंगे N E M M P two thousand twenty में six to seven million sales ये चाहते थे कि टू थाउजेंड ट्वेंटी तक हो जाएं, इसको सेट किया गया है, लेकिन इतना ऑब्वियसली नहीं हो पाया, बट इसको आगे अब प्रमोट किया जा रहा है और एक्सपैंड किया जा रहा है, क्योंकि जैसे मैंने कहा ऐसा क्यों नहीं हो पाया, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी थी, राइट। तो ये फेम स्कीम जो है आपकी अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी टू तक इसका फेज़ टू भी एक्सटेंड होगा। तो जो भी कमियां यहाँ पे रह गई हैं, जो फेज़ टू चल रहा है उसमें इसको आगे प्रमोट किया जा रहा है, इसको देखा जा रहा है कि किस तरह से इसको हम अचीव कर सकते हैं जो टारगेट्स हमने सेट किए हैं। तो यही था हमारा आज का लेक्चर, जहाँ पे हमने एक नए scooter के बारे में जाना, कमर्शियल scooter, उसका क्या फ़ायदा है, दैट इज़ electric व्हीकल है। तो electric व्हीकल्स किस स्कीम में हमारे यहाँ पे कवर हो रहे हैं और गवर्नमेंट क्या क्या एफर्ट्स ले रही है, I hope आपको क्लियर है। आपको कोई भी डाउट हो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं बाकी जानकारी के लिए, कोर्सेज़ की जानकारी के लिए। Thank you so much.